साथ्यों का स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल एक्सेस अकेडमी पर दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 12460 सिछक बरती सुनवाई से जुड़ू ही तीन बड़ी अफडेट जो निकल कर सामने आ रही हैं उन पर वहीं 32825 सिछक बरती में 1291 मामले पर सुप्रिम कोर्ट से महत्पूर जानकारी नई सिछक बरती और TGT PGT एक्जाम डेट को लेकर के सिछा से बाद चैन आयो की महत्पूर बैठ है आज जूनियर एड़ेट सिछक बरती और पस्चिम बंगाल में रद की गई सिछक बरती के हा जानने के लिए वीडियो में अंतक बने रहे हूं और जीटो को लाइक करें दोस्तों में सेयर करें जितने बाइब चैनल पर पहली वार विजिट करें प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर तब हैं आगे की लिटेश अबडेट पाने के लिए तो गया है बेंच हुआ ही है कोट नमबर नो है लेकिन सुप्रिम कोट सुनवाई में क्या बड़ा बदलाव हुआ है उस पर नज़र डालते हैं तो दोस्तों जैसा कि आप तो भी लोग जानते हैं बाराजा 460 चकबरती कि सुनवाई के लिए जो कॉज लिस्ट आई थी उसमें के के से अब देखा जाए तो कोट नमबर 9 में कुल जो है 30 केस जो है वो सुनवाई के लिए टोटल हो चुके हैं और ऐसे में आप सभी सात्यू को बता दें अब अपना मामला यानि 2460 चकबरती मामला जो है वो 30 नमबर पर सुनवाई के लिए रखा जाएगा इसे जुड़ू ही अपडेट भी आप से भी लोग यहाँ पर देख सकते हैं तो दोस्तों यहाँ पर आप से भी लोग देख सकते हैं कि यह सप्लिमेंटरी कॉजलिस्ट है सुप्रिम कोट की तरफ से जारी की गई है जहाँ पर यह आप से भी लोग देख सकते हैं 852024 की सुनवाई के लिए क हो करके आए हैं तो कुल मिला करके 12,460 चकबर्ती मामला पहले आप सभी लोगों ने देखा था कि मेन कॉज लिस्ट में 15 नमबर पर लिस्टेट था अब 15 और प्लस 15 सप्लीमेंटरी तो कुल मिला करके 30 केस जो है कोट नमबर 9 में सुनवाई के लिए हो गए हैं और ऐसे में अ सकता है कि मामला पहले भी टेक अप हो जाए लेकिन जिस तरीके से सप्लीमेंटरी कॉजलिस्ट आने के बाद जो चांसेस बनना है वो यहीं है कि 12,460 चकबर्ती मामले को लेकर के सुप्रीम कोट में आज जो सुनवाई है वो अब लंच के बाद होती नजर आएगी कुल मिल करके यह जो सुप्रीम कोट सुनवाई में बड़ा बदला हुआ है उससे जुड़ी ही अपडेट के बाद हम मूप करते हैं दीम हात्मोर की तरफ तो दोस्तों यह तो 12,460 चकबर्ती जो सुप्रीम कोट में सुनवाई में बड़ा बदला हुआ है उससे जुड़ी बड़ी जो है वो doubtful रह सकती क्योंकि दो दिन पहले ही उनके पिता जी का देहांत हो गया था और इस वज़े से जो उनकी उपस्तिती आज सुनवाई में है उसकी संभावनाय दोस्तों बहुत कम है और प्रियास करेंगी अगर वो उपस्तित हो सकती ही तो जरूर अपने मामले में सुन है कि सरकार की तरफ से एस वर्याभाटी में आज की सुनवाई में प्रजेंट रहेंगी ये पूरी तरीके से कंफर्म हो चुका है अब कोई अनफार्चनेटली अगर दिक्कत नहीं आती तब भले ही वो उनपस्तित रहें अन्य था ये बिल्कुल स्योर हो चुका है कि एस व हमारे पांच मोश्टर सीनेट अधवक्ता आज सुप्रिम कोट में खड़े होंगे उनको सपोर्ट मिलता है एस वर्याभाटी में को तो स्कूल आवंटन के लिए आज जो है आप सभी के लिए रास्ते खुल सकते हैं क्योंकि एक मात्र वही भी कल्प है आटर मोडिफिकेश जिसके भी आप पर आप सभी चैनितों का स्कूल आवंटन के लिए सुप्रिम कोट से डायरेक्शन मिल सकता है और उसी को लेने के लिए सरकार के तरफ से आज प्रियास किया जाएगा वही दोस्तों ये तो कुछ महात्पूर जानकारिया हो गई सभी चैनितों के लिए और दोस्तों जिस तरीके से चैनितों की टीमों की तरफ से आज की सुनवाई के लिए पैर भी का प्रियास और अपने अद्वक्ताों की ब्रीफिंग परकरिया पूरी की गई है तो दोस्तों अगर आज सुप्रिम कोट में आडर मोडिफिकेशन में अप्लिकेशन पर आरगोमे होंगी तो ऐसे में एक मजबूत पच्छ जो है चैनितों की तरफ से आज सुप्रीम कोर्ट में बन रहा है और इस और ने अगर चाहा और सुप्रीम कोर्ट सरकारी अधवक्ता की आर्गुमेंट से कंवेंस हुई तो आज आज आडर कोडिफिकेशन अप्लिकेशन पर जो है वो डिरेक्शन सुप्रीम कोर्ट से मिल सकता है चैनितों के स्कूल आवंटन को बेसिक सिछा विभाग उतर प्रदेश को कुल मिला करके आज का दिन बहुत ही महत्पूर है दोस्तों और आज का दिन जो है वो चैनितों के लिए इतना इंपार्टेंट है कि आज उनके लिए भविश्ची के सारे रास्ते खुल सकते हैं और चीज़े आगे बढ़ सकती है स्कूल आवंटन के डिरेक्शन के रोब में हलाकि तैयारी पूरी है अब तैयारी का रिजल्ट भी अगर उतना बहतर आ जाए तो बहुत अच्छा होगा तो कुल मिलाकर के इस वर से सभी लोग प्रातना करें और उमीद करें कि सुप्रीम कोट से आज एक बहतरीन डिसीजन देखने को मिलेगा आडर मोडिफिकेशन अप्लिकेशन पर वहीं दोस्तों आप सभी को बता दे चैनित अभ्यक्तियों की तरफ से जितनी भी टीमें है स आप सभी लोग जानते हैं उनकी तरफ से पिएस पटवालिया सर मोस्टर सीनियर अदवक्ता के रूप में उपस्तित होंगे बाकि अन्य कौन आज सीनियर अदवक्ता वो उतारते हैं सुनवाई के लिए ये भी काफी महत्पूर हो जाएगा लेकिन पिएस पटवालिया सर क और अपोच किये जाने के साथ साथ जो है केस फाइनल डिसाइड के लिए सुप्रिम कोर्ट में रिक्ष्ट की जाएगी यानि अचैनित ये नहीं चाहते हैं कि चैनितों का स्कूल आवंटन का डायरेक्शन आज मिले और उनकी तरफ से दोस्तों ये पूरी तयारी है कि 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 किसी भी तरीके से केस को फाइनल सुनवाई तक ले जाया जाए और फाइनल लिस्तारण के बाद ही सुप्रिम कोर्ट का जो आदेश आए उसके भिहाब पर स्कूल आवंटन की प्रकरिया पूरी की जाए तो सभी चैनित के साथियों और उनकी टीम और उनके अधवकताओं क को स्कूल आवंटन के लिए आज सुप्रिम कोर्ट से डायरेक्शन ना मिल पाए और केस फाइनल सुनवाई के लिए आज से लग जाए और मामला निस्तारित होने के बाद जो फाइनल आदेश सुप्रिम कोर्ट से आए उसी के विहाब पर आगे की कारवाई भरती में सुनि होगा उमीद करेंगे कि आज सुप्रीम कोट से चैन्तों के लिए इस्कूल आवंटन के रूप में एक अच्छी ख़बर देखने को मिलेगी तो ये 12460 से चखबर्ती से जुड़ी ही जो बड़ी अपडेट में कल का सामने आ रही थी वो हमने आप से भी साथ डिसकस की है अब आप बात करेंगे 32825 से चखबर्ती के साथ अन्य की आज की महत्पूर्ण खबरों पर दोस्तों जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं 32825 से चखबर्ती में 1290 में मामलियों को लेकर के अभयत्यों की तरब से सुप्रिम कोर्ट में दो SLP फाइल की गए थी सुप्रिम कोर्ट ने बिना सुने ही उन SLP को खारिज कर दिया है और उससे जुड़ी जो अब जानकारी निकल का सामने आ रही हूँ आप से भी सामने है कि सीर्स अदालत ने खारिज की अर्जी बिवाद खत्म 12,000 अभयत्यी नहीं बनेंगे सिच्छत क्या है मामला जानते हैं पूरी अपडेट तो परसदी प्रात्मी की स्कूलों में 2011 में शुरू ही बात 3825 इस प्रसिच्छों सिच्छक बरते के अंतरगर 1295 चैनितों के सुच के डबल बेंच के आदेश के खिलाब दाखिल की गए थी अभयत्यों ने पिछले साल याच का दायर की थी 1291 चैनितों सुची में सामिल कोच अभयत्यों ने पिछले साल लुक्ति के लिए सुप्रिम कोर्ट में याच का दायर की थी जिस पर सुप्रिम कोर्ट ने कोई सुन काउंसिलिंग कराते हैं नुक्ति पत्र जारी किया जाए इसके किलाब राज सरकार के स्पेसल अपील पर हाई कोड की टबल बेंच ने 16 अप्रेल को एकल पीट के आदेश को यह कहते हुए रत कर दिया था कि नुक्ति प्रकरिया शुरू होने के 13 वर्स बात काउंसिलिंग करा में वर्स 2011 की 72,825 प्रसुच्यों सिचक भरती में विबिन जिलों में काउंसिलिंग के बाउजू नियूंतम कटाप यानि अनारचित 105 और आरचित 90 से अधिक अंग पाने वाले कई अभरती चैन से अधिक अंग पाने वाले कई अभरती चैन से वनचित हो गये थे इसके खि और इसी सूची में सामिल अभरतीयों की तरफ से अपनी निक्ति प्रकरिया पूरी करने को लेकर के मांग की जा रही थी लेकिन सुप्रिम को बड़ी जटके को रूप में उनकी SLP को खारिच कर दिया गया है अब किन रास्तों पर आगे इसमें बढ़ा जा सकता है इसको ले जानकारी सेर की जाएगी मोग करते हैं अगली महत्पूर्ण खबर की ओर दोस्तों बात कर लेते हैं उत्ता प्रदेश में 1894 पदों पर हुई जूनियर एड़े सिचकबर्ती से जुड़ी हुई महत्पूर्ण अपडेट के बारे में तो जूनियर एड़ेट के 1894 पदों के एड़ेट से चकबर्ती चुनावबात पूरी किये जाने की मांग फिर से शुरू हुई है इसके लिए जूनियर एड़े से चकबर्ती संगर समित के पता अधकारियों ने लखनों में अधकारियों से मुलाकात के संसोधी परढ़ाम घोशित किये जाने के बावजूर्ण द दिया है अभयतियों ने कहा कि आस्वासन पूरा नहीं किया गया तो सफल 43,000 से ज्यादा अभयति अनवर अधरना देंगे संगर समित के प्रदेश अधेश नागे अंधर पांडे के नितरत में प्रत्योगी चात्रों के एक सिस्ट मंडल ने राजे सैची का नुसंधान यो सायका ध्यापक पत के लिए बैली से जाचाचाट अध्यापक को शपल अभयतियों की संख्या 1544 है तो कुल मिला करके लगबग तीन वर्सों के इंतजार के बाद जूनिर एड़ेट से चखबरती की उम्मीदे जो है लोगसभा चुनाओं के बाद पूरी होती नजर आ रही लेकिन अभी दोस्तों कुछ भी कहना इसमें जल्दबाजी है क्योंकि लोगसभा चुनाओं के बाद देखना है कि अधिकारी जिस तरीके से आस्वस्त की हैं या उसी तरीके से कारवाई आगे बढ़ाएंगे अगर ऐसा होता है तो ये बहुत ही अच्छी और सकारात्मक ख अयोजित की जाएंगी अब उत्तरप्रतेश शिचा से बचेंड आयोग के मातें से ही किया जाएगा और इसको ले करके अच्छी और सकारात्मक खबंनिकल का सामने आ रही है देख सकते हैं सिचासे वांचैन आयोग की पहली बैठक आज आयोक की रिया सेult करने को लेकर कार जनापर भी कि जायेगी चर्चा प्रात्मिक से लेकर उच्छ सिच्चड संस्तानों तक में तद्धा तकनीकी और अल्पसंकिक सिच्चड संस्तानों में सिच्चड वक्ति करने के लिए गठे तुतर प्रदेश सिच्चा से बाचे एन आयोक की पहले बैठक बुद्वार को हो की जाएगी बुदुहार को आयोग के कारेवाहक अधिच्चता में होने वाली बैठक को देखते हुए इधकारियों में केवल कारेवाहक सच्चु अभी नामित किये गए है इनके अलावा चार उप्सच्चु एक बित नियंतरक एक परिछा नियंतरक एक बित अधिकारी एक इसके बिना लब्वित बर्तियों में असिस्टेंट प्रोफेसर टीजेटी पीजेटी की बर्ति परिच्छा नहीं कराई जा सकती है। चर्चा की जाएगी आयोग में सदस्यों अदकारियों करमचारियों के बैटने की बेवस्तायों कार्याले में उपलब्द सुभधाओं को लेकर के भी मीटिंग में चर्चा होने वाली है। उसके बरे में जानकारी पहुचाई जाएगी मूब करते हैं अगली महत्मूर्ण खबर की ओर। सुप्रिम कोर्ट से परशिम बंगाल सरकार और 25,000 से अधिक सिचकों को बड़ी रहत मिली है। क्या है खबर उसके डालते हैं बंगाल सिचक बरती रद करने के फैसले पर सुप्रिम कोर्ट का इस्टे कलकत्ता हाई कोर्ट ने भरती को अमानी कराल दिया था। हलाकि मुक्य नैदिश डिवाई चंचूर नेयमुति जेवी परार दिवाला और नेयमुति मरोज मिस्रा के पीट ने सीबियाई को जाज जारी रखने और राजमंत्री मेंडल के सदस्यों के भी जांच करने की अनमती दे दी है। पीट ने सीबियाई से कहा वाज जांच के दोरां किसी संदिक्त को गिरिपतार करने जैसी कोई जल्दबाजी ना करे। रहेगी और आगे जाज में जो फैसला होगा उसके भिहाब पर आगे की कारवाई सो निश्चित की जाएगी। नहीं आ सकते हैं सुप्रिम कोट का ये स्टेटमेंट निकल कर भरती से समद्दिक सामने आया है। दोस्तों उत्राखंट से एक और बड़ी ख़बर निकल का सामने आ रहे ही जापर बेसे सिचक की भरती के लिए बाधिता हुई खत्म। प्रदेश में राज की प्रात्मी बित्यालेव में सिचको की निक्ति का रास्ता साप हो गया है। प्रदेश में बेसे सिचको की नई नियमावली लागू होने से अलगबद छत्ति सो प्रात्मी सिचको की भरती का रास्ता साप हो गया है। प्रात्मी सिचको की बिभागी अधकारियों को निर्देशित कर दिया गया है। उत्रखंड सरकार की तरफ से। तो दोस्तों आज की महत्पूर्ण खबरों के अंतरगत आज की इस वीडियों में पस इतना है। अगली वीडियो में तब तक लिए सभी सात्यों को जहेंचे भारत बंदे मात्रम। को झाले गलो जारे वीडियों याओyor है।